स्टार्ट जाइदा कीमत मिले हम किसानों की सहायता करना चाहते हैं और किसानों से हम यह आसा करते हैं कि वे अधिक पैदा करे लेकिन दूसरी तरफ किसानों को जो मिलने वाली चीजे हैं उन पर नए कर लगाए जाते हैं केवल केंद्र सरकार ही नहीं बल्कि राज सरकारे भी कर लगाती रहती है अधिक उपज के लिए किसानों को कुछ चीजों की आवसकता है जिनकी पूर्ती करना बहुत आवसक है उनको ऐसे साधन चाहिए जिनको वे खेती में उपियोग कर सके हमारे परदेश में बड़े बड़े बांध बने हैं और उनसे बिजली पैदा भी होती है लेकिन बिजली घर का कहीं पता नहीं है बिजली घर यदी बना भी हुआ है तो भी उनको बिजली नहीं मिलती है नलकु पड़े हैं लेकिन चालू नहीं किये जा रहे हैं जहां पर बिजली पंची भी है वहां के जो किसान है वे भी दर-दर ही ठोकरे खाते फिरते हैं लेकिन उनको बिजली नहीं मिलती है बेचारे किसी तरह से कर्ज लेकर डिजल पंप खरीदते हैं और उससे वे काम चला रहे हैं लेकिन अब सरकार ने डिजल तेल पर भी कर बढ़ा दिया है इसका नतीजा यह होगा कि उनके पंप पड़े रह जाएंगे फिर आपको कहां से अन मिलेगा आप किसान से यह आसा करते हैं कि वे अधिक अन पैदा करके आपको दे उपज बढ़ावे लेकिन जो साधन हैं उन पर आप कर लगाते जा रहे हैं किसान पर आप इतना बोज डालते जा रहे हैं कि उनके परियोग को ही वह भूल जाएगा खाद की भी बात की जाती हैं आप कर खाने भी खोलना चाहते हैं दुनिया के जो बड़े बड़े देश हैं उनको आप निवेदन कर रहे हैं कि यहां आकर वे खाद के कारखाने खोले और खाद पैदा करें क्या आप खाद इसलिए पैदा करना चाहते हैं कि किसान उसको ले जाए और उसकी हसल भस्न हो जाए कारण यह है कि उसको समय पर पानी तो मिलेगा नहीं अगर पानी नहीं मिलेगा तो खाद किस काम आएगा इसलिए आवसकता इस बात की है कि उसे पहले पानी दिया जाए